गाईज रिसेंटली आदेपुरुष का एक सौंग राम सिया राम जैसे ही रिलीज हुआ तो इस गाने पर फिर से बवाल शुरू हो गया है इस बारी लोगों का कहना है कि इस सौंग में सीता मैयों को बेहुदा और अदनंगा दिखाया गया जहां आप भी देख सकते हो कि रामायन में सीता मैयों को ऐसे वस्तर में दिखाया गया लेकिन इस गाने में सीता मैया की बलाउज को इतना कम दिखाया गया कि एक बारी को आपको भी लगेगा कि उन्होंने बिना बलाउज की उपर इस साड़ी को डाल लिया है हलाकि यह पहली बार नहीं है क्योंकि पहले भी इस मुवी को लेकर काफी लोगों ने विरोध भी जताया था तब लोगों का कहना था कि रामायन का इसलामी करण किया जा रहा है पहले तो रावन की लुख को अलाउधिन खिर्जी की तरह दिखाये गिया तो वहीं दूसरी तरफ हनमान जी की दाड़ी दिखाई पर उनकी मूझ गयब थी जहां रामायन में आपने देखा हो कि हनमान जी की ना तो दाड़ी थी ना ही उनकी मूझ और आगे तो राम, लक्षमर और हनमान जी को लैदर के शूज भी पैने हुए दिखाए रावन के उडन खटोला की बात करें तो यहां रावन के उडन खटोला की जगा रावन को शैतानी चमकादर के उपर बैठा हुए दिखाया तो गाइस आपने देख लिया होगा कि हमारे भगवान को कितना गलत तरीके से दिखाने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन इन लोगों का विरोध होने के बाद ये लोग थोड़ा दपतो गए वरना तो इनका बस चलता तो ये सीता मया को और भी कलत तरीके से दिखा देते तो गाइस इस सब पर आप लोगों का क्या कहना है प्लिस कमेंट में जरूर बताएं और ऐसे डिली ट्रेंडिंग अपडेट्स के लिए आप हमारा चैनल सस्क्राइब करना मत भूले